चलिए इसमें जितने भी सम्मेलन हुए हैं और होने वाले हैं उनके विषय में जान लेते हैं। अति महत्वपूर्ण है, परीक्षा में आपके काम आएंगे। तो चौदहवां या फोर्टीन्थ जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019, इसमें सिर्फ हम सम्मेलनों की बात करेंगे, ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। चर्चा करेंगे तो काफ़ी बड़ा वीडियो हो जाएगा जिसका कोई अर्थ नहीं होगा। तो चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 ये ओसाका में हुआ, जापान में, ठीक है। और इसका जो विषय था भविष्य का मानव केंद्रित समाज, ये विषय था। जी ट्वेंटी स्वास्थ्य मंत्रियों का सम्मेलन भी जापान में हुआ, लेकिन कहाँ पे? दूसरे शहर में, आकोयामा में। तो यह अंतर आप समझिएगा। इसके साथ ये चौदहवां था 2019 वाला। तेरहवां सम्मेलन जो 2018 में हुआ था ब्यूनस आयर्स में, अर्जेंटीना में हुआ था। पंद्रहवां सम्मेलन जो होने वाला है 2020 में वो रियाद में होगा, सऊदी अरब में। बहुत महत्वपूर्ण है सत्रहवां सम्मेलन जो कि 2022 में होगा, कहाँ पे होगा? नई दिल्ली में, भारत में। बत्तीसवां और तैंतीसवां आसियान, देखिए आपको पता होना चाहिए आसियान का जो शिखर सम्मेलन होता है वर्ष में दो बार होता है। तो बत्तीसवां और तैंतीसवां पूछेगा तो सिंगापुर, चौंतीसवां और पैंतीसवां जो 2019 में हुआ वो बैंकॉक, थाईलैंड में, ठीक। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी गए थे, ठीक है। उन्होंने आर ई सी पी में शामिल होने से मना कर दिया। जो रीजनल कॉपरेशन इकोनॉमिक पार्टनरशिप जो होने वाली थी, इस, इसमें भारत शामिल होने वाला था। मुक्त व्यापार एक प्रकार से समझौता था या आर्थिक समझौता था। इससे भारत कई कारणों से, आर्थिक कारणों से पीछे हट गया, ठीक है। और इस कदम को काफ़ी सराहना इसकी की जा रही है भारत में। लेकिन एक बात ध्यान देने योग्य है कि शिखर सम्मेलन तो बैंकॉक में हुआ, थाईलैंड में, लेकिन भारत आसियान व्यापार सम्मेलन 2019 बिजनेस Summit ये मनीला में हुआ, फिलीपींस की राजधानी में। तो कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान रखिएगा। चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2018 ये काठमांडू में हुआ था, 18 में, नेपाल में, 2018 में। पहला जो है पूछ सकता है बैंकॉक में जो हुआ था, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में 2004 में। पांचवां शिखर सम्मेलन कोलंबो में श्रीलंका में प्रस्तावित है, ठीक। ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2019 ये ब्राजील में हुआ। ब्रिक्स वह संगठन है जिसमें बारी बारी से जो देश हैं, पहले ब्राजील में होगा, फिर रसिया में होगा, फिर इंडिया में, फिर चाइना में, फिर साउथ अफ्रीका में। तो ये याद रखना आसान है कि ग्यारहवां ब्राजील में हुआ तो दसवां कहाँ पर हुआ होगा, कहाँ हुआ होगा? साउथ अफ्रीका में हुआ होगा, है ना, दसवां दसवां, ठीक है। फिर ब्राजील का नंबर आया, फिर रसिया का नंबर आएगा, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका, फिर ब्राजील। तो इस ढंग से चलता रहेगा। तो इस तरह दसवां जो शिखर सम्मेलन हुआ था जोहान्सबर्ग में, साउथ अफ्रीका में। बारहवां कहाँ होगा? रूस में, येकातेरिनबर्ग में।
ध्यान देने वाली बात है कि मार्च 2019 में ब्रिक्स के शेरपा सम्मेलन, शेरपाओं का जो सम्मेलन हुआ था वो कुर्टीबा में हुआ था, वो भी ब्राजील का एक शहर है कुर्टीबा, याद रखिएगा, मैं भी सिर्फ कुर्टीबा दे दे तो कंफ्यूज ना हो। मुद्दा इसका आतंकवाद था। 19वां शंघाई सहयोग संगठन एससीओ सम्मेलन 2019 ये किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में हुआ। 18वां किंगदाओ शहर में हुआ था चाइना में 2018 में, और 20वां कहाँ होगा? रूस में होगा 2020 में। पैंतीस पैंतालीसवां फोर्टी फाइव जो जी सेवन शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ पर हुआ? ये बियारिट्ज में हुआ, फ्रांस के शहर में। चौवालीसवां कहाँ हुआ था 2018 में? क्यूबेक सिटी कनाडा में हुआ था। और अगला अर्थात 2020 में होने वाला शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? अमेरिका में होगा, यूएसए में, छियालीसवां नंबर का। पच्चीसवां चोगम या राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन जो कहते हैं, देशों का शिखर सम्मेलन, चोगम शिखर सम्मेलन 2018 ये लंदन में हुआ, यूनाइटेड किंगडम में। छब्बीसवां रवांडा में होगा 2020 में, और सत्ताईसवां का आयोजन 2022 में समोआ में होगा। विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यूईएफ जिसका वार्षिक शिखर सम्मेलन दावोस में होता है स्विट्जरलैंड में। उनचास, जो उनचासवां वार्षिक सम्मेलन, ये जो है नंबर कौन सा था तो याद रखिएगा 49 नंबर का था। 22 से 25 जनवरी में हुआ, हर साल होता है इसी समय लगभग। विषय बहुत महत्वपूर्ण है, विषय क्या था इसका? ग्लोबलाइजेशन 4.0। प्रश्न आ सकता है ग्लोबलाइजेशन 4.0 किस सम्मेलन की थीम थी, तो यह विषय था विश्व आर्थिक मंच का, उनचासवां शिखर सम्मेलन का। इंटरपोल 2019, इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन ये है 2019, यह जनरल असेंबली इसका सम्मेलन हुआ कहाँ पे? चिली में हुआ इसका सम्मेलन। बहुत महत्वपूर्ण है इसलिए क्योंकि 2022 में जो सम्मेलन होगा इसका भारत में होगा। UNCCD, United Nations Convention to Combat Desertification, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए यह ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। कब? 17 जून उन्नीस सौ चौरानवे में पेरिस में। इसका जो चौदहवां कोप हुआ, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो 14 हुआ, ये सितंबर 2019 में कहाँ पे हुआ? नई दिल्ली, यहाँ लिखना मैं भूल गया हूँ, ये सॉरी ग्रेटर नोएडा में हुआ दोस्तों, ठीक है, ग्रेटर नोएडा। ये पीडीएफ में पेड ग्रुप में दे दूंगा, सारे पीडीएफ में एक पेड ग्रुप में अपने दे दे रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं उसमें। ग्रेटर नोएडा में ये शिखर सम्मेलन हुआ था, बहुत महत्वपूर्ण है, यूपी का चूंकि परीक्षा आप देने जा रहे हैं तो और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके पहले तेरहवां शिखर सम्मेलन इसका हुआ था ओर्डोस शहर में, चाइना में। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कोप 24 I N UNFCCC का जो कोप 24 2018 हुआ था, ये कोटोविस पोलैंड की सिटी है, कोटोविस केटोविस शहर में हुआ था। कोप 25 2019 का ये स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हुआ। चिली में पहले ये होना था लेकिन चिली से हटा करके इसको मैड्रिड में कराया गया स्पेन में।
पचासवां गोल्डन जुबली अर्थात जो पचासवां शिखर सम्मेलन आपको पता है, पचास ट्वेंटी फाइव को सिल्वर, फिफ्टी को गोल्डन और तो पचासवें को, पचासवां वर्ष अगर गांठ किसी की मनाई जाती है तो उसको गोल्डन जुबली कहते हैं। साठवीं वर्षगांठ मनाई जाती है तो उसको क्या कहते हैं, डायमंड जुबली कहते हैं, या फिर पचहत्तरवें वर्षगांठ को भी कहीं-कहीं डायमंड जुबली कहा जाता है। वहीं सत्तरवां वर्षगांठ अगर किसी चीज का मनाया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है, प्लेटिनम जुबली उसको कहा जाता है। तो ये सब जुबलीज हैं, ठीक। तो इसी तरह भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2019, उसका जो पचासवां अर्थात गोल्डन जुबली मनाया जाएगा कहाँ, पणजी में। पणजी में लगभग हर साल होता है ये, ठीक है। लेकिन इस बार का चूंकि पचासवां है तो इसलिए पूछ सकता है कब, 2019 में। चतुर्थ association of world election commission, A web के नाम से भी जाना जाता है, ये चौथा सम्मेलन है, बेंगलुरु में आयोजित हुआ। इसके प्रमुख कौन थे, सुनील अरोड़ा, जो कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त थे। भारत चीन अनौपचारिक शिखर सम्मेलन 2019, ये दूसरा अनौपचारिक शिखर सम्मेलन था। इसके पहले पहला 2018 में युहान शहर में चाइना हुआ था। तो ये दूसरा जो आयोजित हुआ आपको पता है, मामल्लपुरम कहाँ पर स्थित है, तमिलनाडु में, वहां पे दोनों लोग मिले थे। तो दूसरा यह अनौपचारिक शिखर सम्मेलन था। सी फोर्टी जलवायु शिखर सम्मेलन 2019, ये ग्लोबल कन्वेंट कन्वेनेंट ऑफ मेयर्स, जो विश्व के प्रमुख शहरों के प्रतिनिधि हैं, उनका ये शिखर सम्मेलन होता है जलवायु परिवर्तन से संबंधित योजनाओं से या उससे संबंधित रणनीति से जुड़ी ये सम्मेलन है। सी फोर्टी जलवायु शिखर सम्मेलन ये कोपेनहेगन में हुआ जुलाई 2019 में, डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन, वहां पर संपन्न हुआ। नौवां सार्क फिल्म महोत्सव 2019 ये कहां पर आयोजित हुआ, कोलंबो में, श्रीलंका में। महत्वपूर्ण है कि नगर कीर्तन जो कि बांग्ला फिल्म है भारत की, इसके निर्देशक कौशिक गांगुली हैं। सर्वश्रेष्ठ फिल्म सहित चार पुरस्कार इसको मिले। उनतालीसवां विश्व कवि सम्मेलन 2019 ये भुवनेश्वर उड़ीसा में आयोजित हुआ। पांचवां भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव ये कोलकाता में आयोजित हुआ। चौथा कहां पर आयोजित हुआ था दोस्तों, लखनऊ में 2018 में। डिफेंस एक्सपो 2020 में आयोजित होगा कहां पे, लखनऊ में। डिफेंस एक्सपो इंडिया भी इसको कहते हैं, 2020 में लखनऊ में आयोजित होगा। नमस्ते पैसिफिक कार्यक्रम 2019 ये दिल्ली में आयोजित हुआ। अगस्त 2019, सॉरी अगस्त 2019 में महिला स्टार्टअप शिखर सम्मेलन ये कहां आयोजित हुआ, केरल में। चौदहवां इस्लामिक देशों के संगठन का शिखर सम्मेलन ओआईसी जिसको कहते हैं, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज, ये 2019 में काफी चर्चित रहा, मक्का में, सऊदी अरब में आयोजित हुआ। तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2019 ये लंदन में आयोजित हुआ दोस्तों। उनतीसवां था यह ब्रुसेल्स, जो कि बेल्जियम की राजधानी है, उनतीसवां सॉरी उनतीसवां जो है ब्रुसेल्स में आयोजित हुआ था, बेल्जियम की जो राजधानी है। नाटो का यही मुख्यालय भी है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन ये लंदन में आयोजित हुआ। काला घोड़ा महोत्सव ये कला से जुड़ा हुआ सम्मेलन महोत्सव है। कला से के क्षेत्र में जितने भी कलाएं हैं, संगीत कला, नृत्य कला, नाट्य कला, ठीक है, या फिल्म जुड़ी, फिल्म हस्तियां जो हैं जुड़ी थी इससे, इस महोत्सव में शामिल हुई। मुंबई में आयोजित हुआ था काला घोड़ा महोत्सव। एक सौ छठा विज्ञान कांग्रेस जालंधर में, पंजाब में, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में आयोजित हुआ था। इसकी महत्वपूर्ण बात थी कि मेटल मैग्ना नामक रोबोट यहां पर प्रवेश द्वार जहां पर घुसना था सबको, वहीं प्रवेश द्वार में लगाया गया था। बहुत ही चर्चा का केंद्र था। तो पूछ सकता है डायरेक्ट प्रश्न, मेटल मैग्ना क्या है, तो एक रोबोट था। थीम इसकी क्या थी, future India science and technology. एक सौ सातवां जो राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस होगा यह बेंगलोर कृषि विश्वविद्यालय में आयोजित होगा। जलवायु परिवर्तन पर बेसिक देशों का अट्ठाईसवां मंत्री स्तरीय वार्ता या शिखर सम्मेलन ये कहां पर, ब्राजील में आयोजित हुआ दो हज़ार उन्नीस में। याद रखिएगा बेसिक में चार देश शामिल हैं, कौन-कौन, ब्राजील, साउथ अफ्रीका, भारत और चाइना, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम दो हज़ार उन्नीस ये द्वितीय संस्करण था इसका, कहां पर आयोजित हुआ, पुणे में, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र ही इसमें पहले स्थान पर रहा, ठीक है। पिछले साल कहां हुआ था, जो कि प्रथम था, यह दिल्ली में आयोजित हुआ था और इसमें हरियाणा पहले स्थान पर रहा था। याद रखिएगा इसका नाम जो पहला इसका संस्करण था उसमें इसका नाम खेलो इंडिया यूथ गेम्स न होकर खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के नाम से आयोजित किया गया था दिल्ली में, ठीक है। अब तीसरा कहाँ आयोजित होगा, गुवाहाटी में दो हज़ार बीस में। इसका नाम यूथ गेम्स क्यों पड़ा, अंडर सेवनटीन के साथ अंडर इक्कीस के भी जो युवा अभ्यर्थी हैं इसमें शामिल हो गए। दूसरे से पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार उन्नीस ये इक्कीस से तेईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस में वाराणसी में हुआ यह सम्मेलन। याद रखिएगा हर साल तो नौ जनवरी को मनाया गया जाता है ये, ठीक है, लेकिन इस बार चूंकि कुंभ में सबको शामिल होना था जो प्रवासी आते, इसलिए इसको बढ़ा करके इक्कीस से तेईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस कर दिया गया था। इसकी थीम जो थी role of Indian diaspora in building of a new India. तीसवां संयुक्त राष्ट्र महासभा का चौ सॉरी संयुक्त राष्ट्र महासभा का चौहत्तरवां सत्र दो हज़ार उन्नीस ये सितंबर में जो आयोजित हुआ, सितंबर अक्टूबर में, सितंबर में शुरू हुआ, अक्टूबर में समाप्त हुआ। इसके जो अध्यक्ष थे चौहत्तरवें सत्र के तिजानी मोहम्मद बांदे थे, ये नाइजीरिया के नेता हैं। मोदी, प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन कब हुआ, सत्ताईस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को संबोधन हुआ इसका, ठीक है।
हाउडी मोदी कार्यक्रम बहुत चर्चित रहा। किस स्टेडियम हुआ? एनआरजी स्टेडियम में, जो कि ह्यूस्टन शहर में है। टेक्सास जो राज्य है यूएसए का, उसका एक महत्वपूर्ण शहर है ह्यूस्टन, जहां पे भारतीय आबादी बहुत ज्यादा है। हाउडी मोदी का कार्यक्रम वहां पर हुआ, जिसका कि थीम था साझा सपने उज्जवल भविष्य। कब हुआ? 22 सितंबर 2019 को। डेट भी पूछ सकता है। 50,000 लोग इसमें सम्मिलित हुए, साथ ही अमेरिकी राष्ट्रपति भी इसमें आए थे। सवासदी मोदी, इसी हाउडी मोदी की तर्ज पे सवासदी मोदी कार्यक्रम अभी हाल ही में 1 नवंबर 2019 को आयोजित हुआ। कहां पे? थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में। किस स्टेडियम में? निबीबुत्र स्टेडियम में। अप्रैल 2019 में व्लादिवोस्तोक रूस में रस्की द्वीप, याद रखिएगा रस्की द्वीप पर व्लादिमीर पुतिन जो कि रूसी राष्ट्रपति हैं और किम जांग उन जो तानाशाह है नेता उत्तर कोरिया का, इनके मध्य मुलाकात हुई। बहुत महत्वपूर्ण है व्लादिवोस्तोक में। और किस द्वीप पे? रस्की द्वीप पर। रस्की द्वीप कहाँ है? व्लादिवोस्तोक रूस में। 2018 में याद रखिएगा ट्रंप और किम जांग उन की मुलाकात हुई थी सिंगापुर में पहली बार। 2019 में वियतनाम की राजधानी हनोई में भी ट्रंप और उनकी मुलाकात हुई। ध्यानतव्य है कि पुतिन की किम जांग उन से यह पहली मुलाकात थी। वन लाइनर जो देख लीजिए कुछ महत्वपूर्ण जो सम्मेलन महोत्सव हैं। पांचवा अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव सितंबर 2019 में नई दिल्ली में हुआ। चौबीसवां विश्व ऊर्जा कांग्रेस पिछली बार पूछा गया था पीसीएस प्री में ही, सितंबर में हुआ 2019 में अबू धाबी यूएई में। पराली प्रबंधन पर राष्ट्रीय किसान सम्मेलन 2019 नई दिल्ली में हुआ सितंबर 2019 में। समुद्री उत्पादों संबंधित एक्वा एक्वेरिया भारत 2019 ये हैदराबाद में अगस्त सितंबर 2019 में संपन्न हुआ। चौथा चौथा जो है दक्षिण एशियाई स्पीकर्स स्पीकरों का शिखर सम्मेलन ये माले में हुआ, मालदीव की राजधानी माले में सितंबर 2019 में। चौथा दक्षिण एशियाई स्पीकर्स शिखर सम्मेलन। एससीओ देशों का प्रथम सैन्य चिकित्सा सम्मेलन 2019 नई दिल्ली में हुआ सितंबर 2019 में। छठा भारत चीन रणनीतिक आर्थिक आर्थिक वार्ता 2019 ये नई दिल्ली में संपन्न हुई सितंबर 2019 में। चौथा हिंद महासागर शिखर सम्मेलन ये मालदीव में हुआ सितंबर 2019 में, बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा गया था पिछली बार। सातवां कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ अगस्त 2019 में। तो ये थे जितने भी महत्वपूर्ण सम्मेलन थे, यहां से प्रश्न आएंगे ही आएंगे, जितनी बार हो सके देख लीजिएगा। अगर आपको टेस्ट से जुड़ना हो हमारे तो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ दे दे दिया है। आप लोग डायरेक्ट अगर व्हाट्सएप पे, चूंकि समय कम रहता है, व्हाट्सएप कम देख पाते हैं आजकल, तो आप लोग डायरेक्ट जो प्रोसेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने बताया है उस प्रोसेस को फॉलो करके व्हाट्सएप पे डायरेक्ट जो आप मैसेज भेजिए और ग्रुप से जुड़ जाइए। टेस्ट भी चल रहा है, हमारा पेड ग्रुप है, मेंस के यूपी पीसीएस मेंस का भी ग्रुप चल रहा है, उसमें भी जुड़ सकते हैं। हम बिहार पीसीएस के लिए भी आंसर राइटिंग ग्रुप शुरू करने वाले हैं, तो जो लोग भी इच्छुक होंगे उनको हम बता देंगे, आप लोग जुड़ जाइएगा। पहले डेमो कुछ दिन तक चलाएंगे उसको, और बाद में टेस्ट की प्रक्रिया आपको बता देंगे।
रामायण वीडियो आपके सामने कल परसों में प्रस्तुत हो जाएगा, जिसमें वर्ष भर का करंट अफेयर्स का संक्षिप्त विवरण आपको मिल जाएगा। वो वीडियो ही पर्याप्त होगा आपके लिए परीक्षा में पास करने के लिए आपके। बाकी आप पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।